ओम गुरु गुरुवे नमः। नमस्कार दोस्तों, मैं Rekha Tanwar आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूं। आज की video me main आपको बताने वाली हूं गुरुवार व्रत की उद्यापन विधि। अगर आप गुरुवार के व्रत रखते हैं तो आप उद्यापन किस प्रकार से करेंगे वो ही मैं आपको बताने वाली हूं। जिस दिन आप उद्यापन करते हैं, उद्यापन आप सुबह में करें या शाम में, उद्यापन के समय आपको किन किन चीज़ों की आवश्यकता पड़ती है और कौन सी ज़रूरी चीज़ें हैं जो आपको ज़रूर लेनी चाहिए। उद्यापन के समय यानी कि जिस दिन आप उद्यापन कर रहे हैं उस दिन हवन करना ज़रूरी है या बिना हवन के भी हम उद्यापन कर सकते हैं। अगर हम उद्यापन कर रहे हैं तो क्या ब्राह्मणों को भोजन कराना ज़रूरी है? ये सभी छोटी बड़ी बातें मैं आज आपके साथ शेयर करूंगी। अगर आप मेरी वीडियो पर, मेरे चैनल पर आज पहली बार विजिट कर रहे हैं तो मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि कृपा करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि पूजा पाठ, व्रत त्योहार की सभी वीडियो आप अपने फ़ोन पर देख पाएँ, मेरा कोई भी वीडियो आप मिस ना कर पाएँ। मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं उसे आप तुरंत देख पाएँ। उद्यापन जब भी आप करते हैं तो उससे एक दिन पहले आप ये चीज़ें एकत्रित करके रख लें। उद्यापन से एक दिन पहले अगर आप इन चीज़ों को रख लेते हैं तो उद्यापन वाले दिन आपको आसानी होती है। उद्यापन में चने की दाल, गुड़, हल्दी, केले, पपीता, पीला कपड़ा, ये सभी चीज़ें आपको ज़रूर रखनी चाहिए। ये सभी चीज़ें पीले रंग की हैं और बृहस्पति देव की प्रिय वस्तुएं हैं। इनके ऊपर आप अपनी श्रद्धा के अनुसार दक्षिणा भी रख लें, जितनी आपकी श्रद्धा है, जितना आपका सामर्थ्य है। कहते हैं कि उद्यापन दान उतना ही करना चाहिए, यथाशक्ति तथा भक्ति, जितनी आपकी श्रद्धा है, जितना आपका सामर्थ्य है। कम से कम सवा किलो का आपको प्रयोग अवश्य करना है। चाहे तो आप गुड़ और चना की दाल दोनों मिक्स करके सवा किलो कर लें। सवा किलो कम से कम रखना है, इससे ऊपर आप कितना भी कर सकते हैं, चाहे सवा पाँच किलो या फिर उससे भी अधिक। आप चाहें तो ब्राह्मणों को पांच वस्त्र भी अर्पित कर सकते हैं। यदि पांच वस्त्र नहीं दे सकते हैं तो कम से कम सवा मीटर पीले रंग का कपड़ा आप ज़रूर रखें। जब भी आप पूजा करते हैं बृहस्पतिवार के दिन, कोशिश करें कि ब्रह्म मुहूर्त में आप उठ जाएं। ब्रह्म मुहूर्त में किया गया स्नान दान अधिक पुण्य और फलदायी माना जाता है। अगर आप ब्रह्म मुहूर्त में भी नहीं उठ सकते हैं तो कोशिश करें कि सूर्योदय से पहले तो आप ज़रूर उठें। सूर्योदय से पहले उठकर आप स्नान दान आदि से निवृत्त होकर पीले रंग के वस्त्र धारण करें और जिस प्रकार से आप प्रत्येक गुरुवार के व्रत की पूजा करते आ रहे हैं उसी प्रकार से आज की पूजा भी आप संपन्न कर लें। और जो भी मैंने सामग्री आपको बताई है वो सभी सामग्री आप पूजा में ज़रूर रखें, विष्णु भगवान को अर्पित करें। उसके बाद आप तुलसी जी के पौधे में हल्दी मिला हुआ पानी आप तुलसी माँ में अर्पित करें। उसके बाद गाय के घी का दीपक तुलसी जी में भी ज़रूर लगाएं और यदि केले का पौधा आपके पास है तो केले के पौधे में भी हल्दी मिला हुआ जल अर्पित करें और चने की दाल, गुड़ का भोग लगाकर विष्णु भगवान से प्रार्थना करें कि हे विष्णु भगवान, मैंने आज आपके व्रत जिनका संकल्प लिया हुआ था आपने, वो मेरे पूर्ण हुए और आप मेरे व्रत को पूर्ण करें और मेरा जो उद्यापन है उसे स्वीकार करें और मेरी मनोकामना को पूर्ण करें। इस प्रकार से आपकी सारी पूजा जब संपन्न हो जाती है तो ये सभी सामग्री आप चाहें तो किसी ब्राह्मण को अपने घर पर बुलाकर आप उन्हें दान दे सकते हैं। यदि ब्राह्मण नहीं मिलता है तब आप किसी मंदिर में भी ये सभी सामग्री आप दान में दे सकते हैं। ये सभी उद्यापन की विधि आपको जितना जल्दी हो सकता है सुबह मॉर्निंग में ही करना है ये सभी कार्य। और आज के दिन आप हवन जरूर करें। यदि आप हवन करते हैं तो आपके घर में माँ लक्ष्मी की भी प्राप्ति होती है, लक्ष्मी जी की कृपा आप पर बनी रहती है। माता लक्ष्मी को हवन अति प्रिय है। जब भी आप हवन करते हैं भगवान विष्णु के किसी भी मंत्र का आप उच्चारण करके उस मंत्र के साथ आप स्वाहा लगाकर 108 बार आहुतियाँ आप हवन कर लें।
डालकर।
हवन में हवन सामग्री हल्दी, चावल, घी, कपूर, लौंग, इलायची, गूगल, लोहबान, ये सभी चीज़ें मिलाकर आप बीच की दो उंगली और अंगूठे की सहायता से जो मैंने शुरू में ही आपको मंत्र बताया, ओम गुरु गुरुवे नमः, इस मंत्र का आप नाम लेकर पीछे स्वाहा लगाकर आप 108 बार इस मंत्र से आहुतियाँ डालकर विष्णु भगवान माता लक्ष्मी का आप हवन करें। विष्णु भगवान संग माता लक्ष्मी खिंची चली आती हैं। तो आप जब भी उद्यापन करते हैं तो उद्यापन आप जरूर करिए। उद्यापन करने के बाद आप उस दिन इस हवन सामग्री को, इस चौकी को आप भूल कर भी ना हटाएं। अगले दिन, अगले दिन ही आपको चौकी हटानी है। और जो ये हवन सामग्री है ये चाहें तो आप किसी पेड़ पौधे के नीचे डाल दें या फिर आप विसर्जित कर दें, जैसा आपको ठीक लगे वैसा आप कर सकते हैं। आज के दिन आप भूल कर भी केला ना खाएं। केला आप जितना हो सके उतना आप दान करें। जिस दिन आप अपने व्रत का उद्यापन करते हैं उस दिन गौ माता को भोग देना आप बिल्कुल ना भूलें। कहते हैं कि गौ माता में 33 कोटि देवता निवास करते हैं। यदि आप गौ माता को भोग देते हैं तो आपका उद्यापन है वो संपूर्ण उद्यापन माना जाता है। जब भी आप गौ माता को भोग देने जाते हैं तो एक आटे का पेड़ा बनाकर उसमें चने की दाल, गुड़ और हल्दी, ये तीनों चीज़ें मिलाकर आप गौ माता को भोग जरूर देकर आएँ और एक कलश लेकर जाएं। उस कलश में गंगा जल, हल्दी, दुर्वा, ये दो तीन चीज़ें डालकर जो गौ माता जहाँ पर बंधी हुई रहती है उसके खूंटे पर और उनके चरणों में जल चढ़ाकर आप उनसे आशीर्वाद जरूर प्राप्त करें। जब भी आपकी मनोकामना पूर्ण हो जाती है और जिस दिन भी आप उद्यापन करते हैं, उद्यापन वाली सामग्री में मंजरी सहित तुलसी दल तोड़कर आप जरूर रखिए। कहते हैं कि विष्णु भगवान बिना तुलसी दल के कोई भी पूजा स्वीकार नहीं करते हैं, तो आप याद करके तुलसी दल उनको जरूर अर्पित करें। जो भी भोग, जो भी सामग्री आपने रखी हुई है, उन सभी में या सभी चीज़ों को एक थाल में रखकर उसमें तुलसी दल रख के विष्णु भगवान को वो सभी चीज़ें अर्पित कर दें। और हो सके तो गौ माता के भोग में भी आप तुलसी का पत्ता रख के उन्हें वो भोग देकर आएँ। इस तरह से आप अपने उद्यापन को संपूर्ण करिए।
अगर आप आज के दिन ये सभी पूजा, ये सभी पाठ, हवन नहीं कर सकते तो इसके अलावा आप आज के दिन सवा किलो बेसन के लड्डू भगवान विष्णु को अर्पित करके, पूजा करके आप अपने घर परिवार में भी बांटकर आप अपने गुरुवार के व्रत का उद्यापन कर सकते हैं।
उद्यापन वाले दिन भूल कर भी कुछ ऐसे वर्जित कार्य हैं जो आपको नहीं करने चाहिए। अगर आपने उद्यापन किया है तो उस दिन अपने बालों में तेल नहीं लगाना चाहिए। और जैसे कि आप तो जानते हैं कि गुरुवार के दिन सर नहीं धोना चाहिए, लेकिन जो नहीं जानते हैं मैं उनके लिए बता रही हूँ कि गुरुवार के दिन कोशिश करें कि घर में कोई भी किसी भी प्रकार का सरफ, शैम्पू, साबुन इन चीज़ों का यूज ना करें। ऐसा करने से आपके घर में दरिद्रता आती है और विष्णु भगवान हैं वो नाराज़ होते हैं, आपका गुरु ग्रह है वो कमज़ोर होता है। इससे ही आपका मंगल ग्रह और चंद्र ग्रह, ये तीनों ग्रह हैं वो कमज़ोर होते हैं। तो भूलवश आज के दिन नाखून भी नहीं काटने चाहिए। अगर आप पुरुष हैं तो दाढ़ी बनवाने से भी इस दिन बचना चाहिए। आज के दिन खट्टी चीज़ों का आप प्रयोग ना करें। अगले दिन आप इन चीज़ों को खा सकते हैं, लेकिन कोशिश करें कि आज के दिन तामसिक पदार्थ, खट्टी चीज़ों को आप सेवन ना करें।
सुबह उद्यापन करने के बाद आप स्वयं प्रसाद ग्रहण जरूर करें और प्रसाद ग्रहण करने के बाद आप चाहें तो दोबारा से नमक मिर्च वाला भोजन भी आप खा सकते हैं। कोशिश करें कि आज के दिन लहसुन प्याज वाला आप भोजन स्वयं ग्रहण ना करें। यही थी गुरुवार के व्रत से जुड़ी हुई छोटी बड़ी महत्वपूर्ण जानकारी। उम्मीद ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि यह जानकारी आपको बहुत पसंद आई होगी। यदि पसंद आए तो कृपया करके लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। मिलती हूँ एक ऐसी ही वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय श्री।